दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडिया और नहीं जैनकारी के वाल आपके लिए नमस्का फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक ऐसा बिजनिस आइडिया लेके आई हूँ जो कि आपका पूरे बारा महीने चलता रहेगा और वो भी बहुत अच्छे से चलेगा और सबसे इंपोर्टन चीज यह कभी बन नहीं होगा और मार्जिन इंक्रीज होता रहेगा तो आप इस वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखना सो लेट्स गो दोस्तों आज हम बात करेंगे स्वीट बॉक्स मेकिंग बिजनस के बारे में दोस्तों स्वीट बॉक्स वो चीज होती है कि कोई भी आप अगर मिठाई खरिकते हो तो उसकी जो पैकिंग होती है जितनी ट पैकिंग भी हो तो मिठाई खाने का मज़ा ही कुछ और होता है जमदन भी हम लोग फेस्टिवल्स में या अगर हम कोई शादी या पहीं जाते हैं जहां पर हमें ऐसे पैकिंग के बॉक्स मिलते है और उसके अंदर जो मिठाई होती है तो बॉक्स जितना अच्छा हो मिठा के बारे में आज बात करेंगे हम देखेंगे कि इसमें कौन से मशीन क्या वशकता होती है कौन से रॉव मट्रियल्स लगते है इसके अगावा इस में कितना कॉस्टिंग लगता है कितना प्रॉफिट मार्जिन होता है और इसकी मार्केटिंग कैसे की जाए तो दोस्तों और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रू ज़रू सब्सक्राइब कर दीजिए तो दोस्तों बड़े लिए व्यूं थो दोस्तों अगर बात करें इस बिसनस में एरिया की तो आप इस बिसनस को घर से स्टार्ट कर सकते हैं आपको घर में भी 250 स्क्वेर फ और दोस्तों अगर इसमेंब बात करें दूसरे मशीन थो आपको दूसरी वहां पर नाम प्रिंट करना है तो आपको एक प्रिंटर की भी जरुवत पड़ सेकती है तीस है यासी यह प्रिंटर्स की जो प्राइजिंग है वो स्टार्ट हो जाती है अब दोस्तों अगर बात करें इसके रॉम मट्रियल की तो आपको प्रिंटेड हाड पेपर लगेगा प्रिंटेड हाड पेपर आपको 25 से 30 रुपे किलो से आपको मिल सकता है इसमें एक किलो में अगर आप एक नॉर्मल बॉक्स के जो प्रिंटेड है वो बना रहे हो तो आपको कुछ 700 से 800 बॉक्स आपके बनके त्यार हो जाते हैं अगर आप एक हाइग औरिटी बॉक्स मना हो तो उसमें पेपर थोड़ा जाजा लगता है तो आपको जो बॉक्स है वो आपकी जो 300 से 400 पीस में बनके आप त्यार कर सकते हो तो दोस्तों इस प्रकार इस बिजनेस में आप काफी अच्छा प्रॉफिट मार्जिन भी बना सकते हो अब दोस्तों अगर बात करें इसके क मार्केटिंग किस प्रकार किया जाए दोस्तों जैसे कि यह विजनेस जो है यह बीटूबी वाला बिजनेस है क्योंकि इसमें आपको डारेक्ट कस्तमर तक नहीं पहुचना है तो इसके लिए आपको कुछ सेल्समें रखने होंगे जिनके टार्गेट कस्तमर जो है वो स्वीट शॉप हो सकते है बेकरी शॉप्स हो सकते है जो सुपर अबागार है वह सकते हैं क्योंकि उनको भी पैकिंग के लिए कभी-कभी बॉक्स की जरुबत पड़ती है इसके अलावा इवेंट मैंग्जमेंट जो कंपनी उनसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं क्योंकि इवेंट मैंगें में आजकल क्या होता है कि 300-400 जो बाराती आता है उनके इस आपसे जो विदाई होती है या कुछ और फंक्षान होती है तो उसमें गिफ्ट देने के साथ से भी इस टाइप के बॉक्स की पैकिंग लगती है तो दोस्तों यह लोग आपके टर्गेटिंग कस्टमर्स बन सकते हैं और फेस्टिवल में यह बिजनस आपका सबसे अच्छे लेवल पर आप स्टार्ट आसकते हैं क्यूंकि फेस्टिवल में इस तरह के बॉक्स की जारा जरूत होती है तो दोस्तों ये थे एक all over information इस business के बारे में हम इसी तरह की information हमेशा लाते देते हैं तो अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो जरूर जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए है तो जरूर जरूर लुटाइए है